केंद्रियम मंत्री मेडल के मेरे साथी अस्फिनी बैस्टनग जी राजिव चंद्रशेखर जी जीपे के आउटगोइंग चैर्ल जपान के मिनिस्टर हिरोशी योशिदा जी मेंबर कंट्री के अन्य मिनिस्टर्स अन्य महानुभाव देवी और सज्जनों ग्लोबल पार्टनर्सिम और अर्टिफुशन इंटेलिजिएंस समीट में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मुझे खुशी है कि अगले साल भारत इस समीट की अद्रिक्ष्टा करने जा रहा है यह समीट एक ऐसे समय हो रही है जब AI को लेकर पूरी दुनिया में बहुत बड़ी डिबेट छीड़ी हुई है इस डिबेट से पॉजिटीव और नेगिटीव हर प्रकार के एस्पेक्स सामने आ रहे है इसलिए इस समीट से जुड़े प्रत्यक देश पर बहुत बड़ा दाईत्व है बीते दिनों में मुझे अनेक पॉलिटिकल और इंडिस्ट्री लीडर से मिलने का उश्चर मिला है मैंने उनसे मुलाकात में भी समीट की चर्चा की है AI के प्रभाव से वर्तमान और आने वाली पीडिया कोई भी छुटी नहीं है हमें बहुत सतर्प्ता के साथ बहुत सावधानी के साथ आगे बढ़ना है और इसलिए मैं समझता हूँ इस समीट से निकले विचाव इस समीट से निकले सुझाव पूरी मानवता की जो मुल्भुत मुल्य है उसके रक्षा और उसको दिशा देने का काम करेंगे फ्रेंड्स आज भारत एई टैलेंट और एई से जुड़े न्यू आइडियाज का सबसे प्रमुख प्लेयर है भारत की युवाट टैक एक्सपर्ट्स रिसर्चर्स एई लिमिट्स को एक्स्प्लोर कर रहे है भारत में हम एक बहुती जोज से भरी हुई AI इनोवेशन स्पिरिट देख रहे हैं यहां आने से पहले मुझे AI एक्सपो में जाने का उसर मिला आर्टिफिशल इंट्रिजेंस कैसे जीवन बदल सकते हैं यह हम इस एक्सपो में देख सकते हैं कि युवा एई इनिशेटिव के तहट चुने गए विवाओं के आइडियाज को देखकर मुझे ज्यादा खुशी होना वह स्वाबाविक भी था यह हुआ टेक्नोलोजी के द्वारा सामाजिक बदलाव लाने का प्रयास कर रहे हैं भारत में AI से जुड़े सॉलुशन की चर्चा तो अब गाउं गाउं तक पहुंच रही है हाली में हमने एग्रिकल्चर में AI चैटपोर्ट को लॉंच किया इसे किसानों को अपने एप्लिकेशन स्टेटर्स पेमेंट डिटेल्स और गवर्मेंट स्कीम से जुड़े अपने जानने में मदद मिलेगी हैं हम AI की मदद से भारत में अपने हिल्च सेक्टर को भी पूरी तरह से ट्रांस्फॉर्म करने की दिशा में काम कर रहे हैं हमने AI for all की भावना से प्रेजित होकर सरकार की नीतियां और प्रोग्राम तयार किये हैं हमारा प्रयास है कि हम सोशल डेवलप्मेंट और इंक्लूजिव ग्रोथ के लिए AI की शमताओं का पूरा फाइदा उठा सके हैं भारत AI के responsible और ethical यूज के लिए भी पूरी तरह committed है हमने national program on artificial intelligence शुरू किया है हम भारत में AI mission भी launch करने जा रहे हैं इस mission का लक्ष भारत में AI compute power की परियापत क्षमता स्थापित करना है इससे भारत के startups और innovators को और बहतर सुविधाई मिलेगी इस mission के तहत agriculture, healthcare, education जैसे sectors में AI applications को promote किया जाएगा हम अपने industrial training institute के माध्यम से AI skills को tier 2 और tier 3 शहरों तक पहुंचा रहे हैं हमारे पास national AI portal है जो देश में artificial intelligence initiative को बढ़ावा देता है आपने एरावत initiative के बारे में भी सुना होगा कि इस common platform का उप्योग बहुत जल्द सभी research lab industry और start-up कर सकेंगे friends AI के साथ हम एक नए यूग में प्रवेश कर रहे हैं artificial intelligence का विस्तार technology के टून से भी कहीं जादा है AI हमारे नए भविश्कों गड़े का सबसे बड़ा आधार बन रही है AI के एक बहुत बड़ी ताकत है लोगों को connect करने की उसकी क्षमता AI के सही इस्तेमाल से सिर्फ देश की आर्थिक प्रगति ही सुनिश्चित नहीं होती बलकि यह समानता और सामाजिक न्याय को भी पक्का करता है इसलिए AI को अपने भविश्य के लिए अलत प्रकार के AI की भी ज़रुवत पड़ेगी यानि AI को all inclusive बनाना पड़ेगा all ideas को अपनाना पड़ेगा AI की development journey जितनी ज्यादा inclusive होगी उसके परिणाम भी उतने ही ज्यादा inclusive आएंगे हमने देखा है कि पिछली शताब दिमें टेक्नोलोजी तक अन इक्वल एक्सेस की वज़े से समाज में मौजूद असमानताय और बढ़ गई थी अब इस तरह की गलती से हमें पूरी मानवता को बचाना है हम जानते हैं कि टेक्नोलोजी के साथ जब डेमोक्रेटिक बैल्यू जुड़ जाती हैं तो वह इंक्लूजीव की इंक्लूजन की दिशा में मल्टिप्लाइर के तौर पर काम करती हैं इसलिए आटिफिशल इंट्रिजन्स के भविश की दिशा भी हुमन वैल्यूस पर डेमोक्रेटिक वैल्यूस पर पूरी तरान निर्फर करेगी आटिफिशल इंट्रिजन्स हमारी की एफिशन्सी को बढ़ाने में मंतदत कर सकता है लिकिन यह हम पर है कि हम i66 आटिफिशल इंट्रिजन्स हमारी की इनट्रिजन्स हमारी molto इसको बढ़ा सकती है लेकिन यह हम पर है कि हम अपने एक इस निसको भी बनाए रखे इस दिशा में यह मंच विभिन्द देशों के बीच सहयोग बढ़ाने में मदद कर सकता है किसी भी सिस्टेम को सस्टेनेबल बनाने के लिए उसे ट्रांसफरमेटिव, ट्रांसपरंच और ट्रस्टेड बनाना पड़ता है इसमें कोई संदे नहीं कि AI ट्रांसफरमेटिव तो है ही लेकिन ये हम पर है कि हम इसे ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपरंट बनाएं अगर हम इस्तिमाल हो रहे डेटा और अल्गोरिद्म को ट्रांसपरंट और फ्री फ्रम बायस बना सकें तो एक अच्छी शुरुबात होई हमें दुनिया भर के लोगों को ये अकीन दिलाना होगा कि AI उनके लाब के लिए है उनके भले के लिए है हमें दुनिया के विविन्द देशों को ये भी विश्वात दिलाना होगा कि इस टेक्नलोजी की विकास यात्रा में किसी को भी पीछे नहीं छोड़ा जाएगा AI पर ट्रस्ट तब बढ़ेगा जब AI से जुड़े एथिकल, एकानामिक और सोशल कंसर्ण्स पर ध्यान दिया जाए उधार के लिए अगर अपस्केलिंग और रिस्केलिंग AI के ग्रोथ कर्व का हिस्सा बन जाए तो युवा ये भरोसा कर पाएंगे कि AI उनके भविश्य की बहतरी के लिए है अगर डेटा की सुरक्षा पर ध्यान दिया जाए तो लोग यकीन कर पाएंगे कि AI उनकी प्राइवसी में दखल दिये बिना विकास को आगे बढ़ाएगा अगर ग्लोबल साउथ को ये पता होगा कि AI के विकास में उनकी भी बड़ी भूमिका होगी तो वो इसे भविष्ट के एक रास्ते के रुपे स्विकार कर पाएंगे फ्रेंड्स AI के अने एक पॉजिटिव पहलू है लेकिन इससे जुड़ी नेगेटिव बाते भी उतनी ही चिंता का विशह है AI 21 सदी में विकास का सबसे बड़ा टूल बन सकता है और 21 सदी को तबाह करने में भी सबसे बड़ी भूमिका निभावी सकता है डिप फेक का चलेंज आज पूरी दुनिया के सामने है इसके अलावा साइबर सिकुरिटी, डेटा ठेट और आतंकियों के हाथ में AI टूल्स के आने का भी बहुत बड़ा खत्रा है अगर आतंकी संगठों के पास AI लेस हत्यार पहुंच जाए तो उसे ग्लोबल सिकुरिटी पर बहुत बड़ा असर होगा हमें इस विशे पर चर्चा करके एक ठोस प्लान तक पहुंचने की जरूत है कि कैसे AI के गलत इस्तेमाल को रोका जाए इसलिए ही जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी के दोरान हमने रिस्पोंसिबल यूमन सेंट्रिक AI गवर्नेंस का फ्रेमवर्स तयार करने का प्रस्ताव रखा था जी ट्वेंटी न्यू देल्ली टेकलिजरेशन ने AI प्रिंसिपल्स के प्रती सभी सदस्य देशों के कमिटमेंट की पुष्टिक की है सभी सदस्यों में AI के उप्योग से जुड़े खत्रों को लेकर एक अंडरस्टैनिंग थी जिस तरह हमारे पास विविन्न अंतराष्ट्य मुद्दों के लिए समझोते और प्रोटोकॉल्स है उसी तरह हमें AI के एथिकल यूज के लिए मिलकर ग्लोबल फ्रेमवर्ट तयार करना होगा इसमें हाई रिस्क या फ्रंटियर AI टूल्स की टेस्टिंग और डिप्लोबेंट के लिए प्रोटोकॉल भी शामिल होगा इसके लिए कन्विक्शन, कमिट्मेंट, कोर्डिनेशन और कॉलोबरेशन की सबसे अधिक जरुत है हमें मिलकर ऐसे कदम उठाने ही होंगे जिससे AI का रिस्पॉंसिबल यूज सुनिश्चित हो सके आज इस समीट के मार्द्यम से भारत पूरे वैश्विक जगत का आवान करता है कि इस दिशा में हमें अब एक पल भी गवाना नहीं है इस साल में अब कुछी दिन बचे है नया साल आने ही वाला है हमें एक तैस समय सिमा के भीतर ग्लोबल फ्रेमवर को पूरा करना ही होगा मानवता के रक्षा के लिए ये किया जाना बहुत ही जरूरी है फ्रेंड्स ए आई सिर्फ एक नई टेक्नलोजी ही नहीं है ये एक वर्ल वाइल मूमेंट बन गई है इसलिए हम सभी का मिलकर काम करना बहुत ही आवश्चक है अगले दो दिन आप सभी बहुत से विशवयों पर चर्चा करेंगे मैं तो जब भी किसी ए आई एक्सपर्ट से मिलता हूँ तो अपने सवाल और सुजाव रोक नहीं पाता आज आप एक्सपर्ट से बाते करते हुए भी कई बाते मेरे मन में आ रही है हमें यह सोचना होगा कि AI जनरेटेड इंफर्बेशन की क्रेडिबिलिट को कैसे बढ़ाया जा सकता है ऐसे क्या डेटा सेट्स हो सकते हैं जिनके उपयोग से हम AI टूल्स को ट्रेन और टेस्ट कर सकें किसी AI टूल को मार्केट में से रिलीज करने से पहले कितना टेस्ट कर रा चाहिए इस पर भी जरूर सोच रा चाहिए कि क्या हम कोई सब्वेर कि बॉटर मार्क इंट्रोड्यूस कर सकते हैं जो यह बताएं कि यह इनफर्मेशन या प्रोडक्ट ए आई जनरेटेड है इससे जो व्यक्ति AI जनरेटेड इनफर्मेशन का इस्तवाल करेगा उसे उसकी लिमिटेशन के बारे में पता रहेगा एक बात मैं भारत में केंद्र सरकार और राज्य सरकार के दिग्यचों से भी कहूंगा सरकारों के पास योजनाओं से जुड़ा विभिन्द तरह का डेटा होता है इसका उपयोग एविडेंस बेज डिसिजन मेकिंग में कैसे कर सकते हैं क्या हम ऐसे डेटा का AI टूल को ट्रेंड करने में उपयोग कर सकते हैं क्या हम एक ऐसा ओडिक मेकानिजम सापित कर सकते हैं जिसमें AI टूल्स को उसकी ख्यमता के आधार पर रेड यलो या ग्रीन में केटेगराइज किया जा सकते हैं क्या हम एक institutional mechanism सापित कर सकते हैं जो resilient employment को सुनिशित करें क्या हम standardized global AI education curriculum ला सकते हैं क्या AI driven future के लिए लोगों को तयार करने के standards ताय कर सकते हैं ऐसे अनेक सवालों पर सरकार से जुड़े लोग और आप सभी experts जरूर विचार करें फ्रेंड्स आप जानते हैं कि भारत में सेंकडो भाशाय बोली जाती है हजारों बोलिया है डिजिटल इंक्लूजन को बढ़ाने के लिए AI की मदसे स्थानिय भाशा में डिजिटल सर्विसिस कैसे उप्लब्त कराई जा सकती हैं इस बारे में भी सोचें जो भाशा अब नहीं बोली जाती है उसे AI की मदद से कैसे रिवाईव किया जा सकता है इस पर भी काम करें संस्क्रिट भाशा का नौलेज बेच और लिट्रेचर बहुत सम्रुट है उसे AI की मदद से कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है इस पर भी सोचें AI की मदद से वैदिक माथेमेटिक्स के मिसिंग वॉल्यूम्स को क्या फिर से जोड़ा जा सकता है इस बारे में भी प्रयास किया जाना चाहिए फ्रेंड्स मुझे विश्वास है कि ये समीट आइडियास एक्षेंज करने का बहतरीन आउसर उप्रप्त कराएगी मैं चाहता हूँ कि समीट में शामिल होने वाले हर डेलिगेट के लिए एक ग्रेट लर्निंग एक्स्पिरियंस साबित हो अगले दो दिनों तक आप AI के विबिन पहलू पर गहनता से विचार भी मस करेंगे मुझे आशा है कि हमारे पास स्पेसिफिक आउटकम्स होंगे इन पर अमल करके हम एक रिस्पोंसिबल और सस्टेनेबल फ्यूचर के निरमार का रास्ता जुरूर ससक्त करेंगे आप सभी को मेरी बहुत बहुत शुक्त पामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद निश्कार